दोस्तों, अगर आप दस हज़ार रुपये का loan इस एप्लीकेशन से छः महीने के लिए लेते हैं तो इंटरेस्ट रेट जैसा कि देख पा रहे हैं एटीन परसेंट से शुरू हो जाता है, जो कि सालाना आपको देना होगा। इसके ऊपर आपको टोटल ईएमआई जो आएगा वो सत्रह सौ पचपन रुपये के आसपास आएगा और दो सौ रुपये प्रोसेसिंग फ़ी आएगा। ये application NBFC registered RBI द्वारा अप्रूव loan application है और आपको दस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपये तक का loan प्रोवाइड करती है। loan के भुगतान का समय आपको मिलता है तीन से लेकर चौबीस महीने का और मैक्सिमम इंटरेस्ट जो आपको देना होगा वो बत्तीस परसेंट सालाना होना पड़ सकता है। और साथ में इस एप्लीकेशन में कुछ एक नया फीचर भी ऐड हुआ है जो कि इस वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा इस एप्लीकेशन से loan लेने के लिए। उससे पहले एक छोटा सा अपडेट देखिए, उसके बाद हम वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपके पास इनकम का प्रूफ नहीं है, चाहे वो बैंक स्टेटमेंट हो या फिर आपका कोई सैलरी स्लिप, तो आप इस मेथड को यूज़ कर सकते हैं। आप ले सकते हैं आधार कार्ड और पैन कार्ड की मदद से instant घर बैठे कुछ मिनटों के अंदर loan, बिना किसी गारंटी, बिना किसी एडवांस पेमेंट के। करना है आपको सिंपली गूगल पे जाना है और सर्च करना है आपको यहाँ पे आधार से loan डॉट कॉम। जैसा कि देख पा रहे हैं एक साथ कंप्लीट लिखना है आधार से loan डॉट कॉम। आपके सामने ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा। सिंपली आपको इस पर करना है टैप। आप आ जाएंगे इस वेबसाइट के अंदर जहां पे आपको ढेरों इन्फॉर्मेशन loan application के बारे में देखने के लिए मिल जाएंगी। और ये सभी एप्लीकेशंस बिना गारंटी, बिना किसी एडवांस पेमेंट, बिना किसी फ़ी के instant loan प्रोवाइड करती है, सिर्फ आपके केवाईसी document के ऊपर। ये वेबसाइट कंप्लीटली आपके लिए फ्री है, किसी भी तरीके का चार्ज नहीं देना है। बस इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करिए, एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से download करिए और loan अप्लाई करिए। ये एप्लीकेशन शुरू में आपको क्रेडिट लाइन loan प्रोवाइड करती है और साथ में जैसा कि देख पा रहे हैं आपको कैश loan भी मिल जाता है जो कि आपके एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग मिलता है। आपको डायरेक्टली personal loan यहाँ से नहीं मिलेगा, कैश loan नहीं मिलेगा। शुरू में ये क्रेडिट लाइन loan होता है और जैसा कि देख पा रहे हैं तीन हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपये तक का होगा। रीपेमेंट पीरियड होगा तीन महीने से लेकर एटीन मंथ तक का। साथ में रीपेमेंट समय के साथ आप इंटरेस्ट पे करेंगे बत्तीस परसेंट सालाना के अकॉर्डिंग। रिवॉल्विंग रेट यहाँ पे लगता है जो कि बयालीस परसेंट एनम जा सकता है। तो अपने हिसाब से आप loan अप्लाई कर सकते हैं। स्क्रीन के ऊपर जैसा कि देख पा रहे हैं, हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं lazy pay pay later instant loan application के बारे में, जिसे ऑफर किया है PayU finance India private limited ने और इसे आप प्ले स्टोर से download कर सकते हैं। एप्लीकेशन को अभी तक 5 मिलियन से ज़्यादा download मिल चुका है और 4.4 की रेटिंग के साथ डेढ़ लाख से ज़्यादा रिव्यू मिले हुए हैं। एप्लीकेशन मैं खुद भी इस्तेमाल करता हूं और ये एप्लीकेशन आपको instant credit line loan provide करती है। इस क्रेडिट लाइन loan से आप अलग-अलग जगहों पे पेमेंट कर सकते हैं अपने लेजी पे यूपीआई के अकॉर्डिंग। स्क्रीन के ऊपर जैसा कि देख पा रहे हैं, जिसमें कि फ्लिपकार्ट, स्विगी, मिंत्रा और जैसे बहुत सारे ऑनलाइन ई कॉमर्स वेबसाइट जहां पे आसानी से पेमेंट आप कर सकते हैं। 15 डेज रीपेमेंट समय आपको बिना ब्याज मिलता है। तीसरी आपको 3 डेज रीपेमेंट करने का ऑप्शन भी मिलता है और इसके अलावा भी अगर आप उसे रीपेमेंट ईएमआई में करना चाहें तो आपको उसे कन्वर्ट करने का भी ऑप्शन मिलता है। उसके ऊपर आपको इंटरेस्ट रेट पे करना होता है। अब जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको रीपेमेंट करने का एक और ऑप्शन मिलता है। अगर आपको कहीं पे पेमेंट करना है तो आप क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। किसी भी शॉप से या सर्विसेज में रीपेमेंट करने के लिए यूपीआई क्यूआर कोड को स्कैन करना है और रीपेमेंट कर सकते हैं। अगर आप किसी को फंड ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उस केस में भी आपको यूपीआई आईडी का ही इस्तेमाल करना होगा। अगर आप प्रोफेशनली किसी को भेज रहे हैं पैसा तो आसानी से भेज पाएंगे। अगर आप पर्सनली किसी के अकाउंट में पैसा भेज रहे हैं तो वो इस एप्लीकेशन से नहीं कर पाएंगे। आप आप इस एप्लीकेशन से बस शॉपिंग कर सकते हैं, बिल पेमेंट कर सकते हैं, रिचार्ज कर सकते हैं और 15 डेज बिना ब्याज रीपेमेंट कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन से loan लेने के लिए सिर्फ दो document, Aadhaar card, PAN card की रिक्वायरमेंट होगी। अगर आप अपने इस लेजी पे अकाउंट को सही से इस्तेमाल करते हैं तो आपको मिल जाता है instant personal loan lazy pay application से, जो कि आप इंस्टेंटली ले सकते हैं एक लाख रुपए तक का loan. साथ ही दोस्तों, अगर आप इस एप्लीकेशन से loan अप्लाई करने वाले हैं तो आपकी एलिजिबिलिटी सबसे इंपॉर्टेंट है, आपका सिविल स्कोर ठीक होना चाहिए। साथ में सिविल स्कोर अगर आपका 700 या 750 से ऊपर है तो loan मिलने में आसानी होगी। आपकी उम्र कम से कम 21 ईयर होनी चाहिए। आपके पास एक सेविंग अकाउंट और इंटरनेट बैंकिंग भी होना चाहिए। आधार लिंक मोबाइल नंबर भी होना चाहिए loan अप्लाई करने के लिए। आधार कार्ड, पैन कार्ड की रिक्वायरमेंट होगी। जब आप यहाँ पे loan अप्लाई करेंगे तो कुछ एक केसेस में आपको अपना बैंक स्टेटमेंट वैलिडेट करने का ऑप्शन मिलेगा, यानी इनकम सोर्स वैलिडेट करने का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप अपने इनकम को वैलिडेट कर देते हैं तो आपको मैक्सिमम loan मिलने के चांसेस यहाँ पे बन जाते हैं। मेरे हिसाब से अच्छा ऑप्शन है। अगर आप 15 डेज पे लेटर का ऑप्शन भी मिल जाता है आपको तो ये एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जो कि बिना ब्याज देना होगा, कोई हिडन कॉस्ट नहीं होगा। कि देख पा रहे हैं लेजी पे आप आपको लेजी पे कार्ड भी प्रोवाइड करता है। अभी तक आप लेजी पे को क्यूआर कोड के जरिए पेमेंट कर सकते थे, यूपीआई आईडी के जरिए पेमेंट कर सकते थे, लेकिन अब आपको बहुत जल्द लेजी पे कार्ड भी प्रोवाइड करना है, जहां पे आपको ऑफलाइन और ऑनलाइन पेमेंट करने का ऑप्शन मिलेगा। एक तरह का Credit Card ही समझिए इसे, जिसे आप बार बार इस्तेमाल कर सकते हैं, रीपेमेंट कर सकते हैं। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो पर अगर पसंद आई हो प्लीज़ लाइक और शेयर करने के साथ channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही किसी भी तरीके की क्वेरी हो इस वीडियो से संबंधित आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूं दोस्तों फिर आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।